मुझे सबसे ज़्यादा कमेंट यह आता है कि मैम आपको अपने लिए इतना ज़्यादा टाइम कैसे मिल जाता है मुझे तो 24 गंटे में अपने फेस्द होने का भी टाइम नहीं मिलता है वेल होमेकिंग एक ऐसी जर्नी है जहां 300-65 दिनों में आपके लिए एक भी दिन चुटी नहीं है लेकिन आप अपना टाइम मैनेजमेंट को सही करके अपने लिए बहुत सारा समय निकाल सकते है और जब चाहे इस होमेकिंग की जर्नी से चुटी भी ले सकते है तो जैसा कि मुझे अपने हेर के लिए एक हेर मास्ट बना था यानि कल मैं हीना लगाने वागी हो तो एक रात पहले ही मैंने इसकी प्रिपरेशन कर रखी है क्या क्या है कि एक बोल मेरी सबसे पहले डाला है हीना तो जितने आपके बालो के लेंध है उस हिसाब से आप हीना या महंदी को ले ले और उसके बाद मैं यहाँ पर भींग राज का पॉडर डाल रही हूं यह मैं डालूंगी दो चमज उसके बार डालेंगे आमला पॉडर और नेक्स मैं डाल रहे हो ही बिकस यानि गुहल के जो पॉडर आता है वो मैं यहाँ पर इसमें इंक्लूड कर रही हूं इसका पेस्ट बनाने के लिए मैंने गैस पे पानी को गरम करने के लिए रखा है और इसमें डाला है चाइपती और कॉफी पॉडर क्योंकि मुझे अपने बालों को तोड़ा सा ब्राउन चाहिए इसने कॉफी पॉडर का यूस और यह एर मास भाया के एर प्रॉब्लम भी बि देगा तो दीरे दीरे करके मेंधी में डालते जाएंगे और इसे लगातर हम मिक्स करते रहेंगे आप चाहिए इसका और अच्छा रिजल्ट पाने के लिए इसे लोगे की बरतन में मिक्स कीजिए इसे हम ओवर नाइट के लिए एज़टीज छोड़ देंगे नेक्स्ट आप अपने पूरे बालों को खुद ही कवर कर सकते हैं आपको अधर कोई भी हेल्पिंग हैंड की जरौत बिल्कुल मिनी पड़ेगी मैंने अपने पूरे बालों को अच्छी तरह से कवर कर लिया है लेकिन ये वरा हेर मास मैं बिल्कुल मॉर्णिं में अप्लाइ करती क्योंकि इस हेर मास को एक से दो गंटे एज़ इस चोड़ा है ये एक से दो गंटे मैं तो बढ़ बाद कर नी सकती तो इसलिए सबसे पहले से लगा लिया उसके बाद भर के सारे काम तो कीचे में ब्रेक्फास्स तेया रहा हुए और उससे भी जब टाइम मिला यानि कोई स पानी से जस्ट वास आउट कर लोंगी कोई शैंपू वेगर इस्तमाल नहीं करेंगे रात में यहां पर मैं सरसो तेल अपने पूरे बालों में लगाँगी और नेक्स दे यानि दूसरा दिन मैं सैंपू से अपने बालों को पूरी अच्छी तरह से साफ करोंगी ऐसा करने स से हीना का क्लर बहुत ही अच्छा आता है अब चुकी क्लीनिंग डूटिंग में मेरा आस्था में गेट को क्लीन करना मैंने अपने हर दिन के लिए अलग अलग रूटीन बनाया हुआ है अलग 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 बनाया हुआ है तो पूरे घर को इस तरह से डिवाइड किया है कि ह तो सबसे पहले में गेट में जो जो चीजे मैंने लगा के रखिए जितने सारे अपने डियाइवाइज उन सारे को हम साफ करेंगे और उसके बाद सू रैक को अची तरह से और नाइस करेंगे कभी कभी जलबादी हैं बच्चे या खुद हम ही अपने चीज़ों को अन और्गनाइस कर लेते हैं लेकिन वहाँ पर हम दो मिनट का समय देखे अगर उसे सही कर दे तो यह लंबे दिनों तक अज़टी तरह से हो गई है सु रैक भी क्लीन कर लिया दोर वेगर क्लीन कर लिया तो अब आ गए लिविंग रूम के एरिया में बस सारी चीज़ों को जगा पर रख देंगे तो हो जाएगी यहां की क्लीनिंग पूरी अच्छी तरह से साफ तो मैंने अपने लास्ट वीडियो में आप लोगो बताया था कि मेरे अरेका पाम ट्री में इस तरह का फंगस लगया था यानि एक कीड़ा लगया था जो धीरे-दीरे सारे प्लांट्स को खाया जा रहा था पर तो में छेद होया जा रहा था और यह वाले चीज़े मैंने सारे प्लांट्स में देखी तब मैंने इसके लिए एक मैंने तियार की थी जो मैं आज आप लोग शार शेयर करी हूँ कि आप लोग के बहुत सारे यहां पर कमेंट आए थे तो सिंबल से एक स्प्रे बॉटल में सबसे पहले हम डालेंगे वेनेगर और आप देख सकते कि व अब बस अपने पत्तों में स्प्रे कर लेंगे अगर आपका पौधा छोटा है तब तो आपको इस तरह के बग्स सामने से दिख जाएंगे लेकिन अगर आपका पौधा बड़ा है तब आप इस तरह के स्प्रे को डालके उन बग्स को अपनी आँखों से देख सकते है जैस यह तो था बेटा मैं दिखाती हो यह देखिए यह मेरे एक मनी प्लांट में लग गया था और पूरी तरह से मेरे मनी प्लांट के पौदे को ब्रबाद कर रहता बट वरी नट अब सारी चीजे बिल्कुल सही हो गई है कभी-कभी होता है कि हम बगहर के खाने से बोर हो जाते हैं यह हमने कोई वेट लॉस की डायेट को फॉलो कर रखा है तो भी रोज की वही खाने से हम बिल्कुल ही चिड़ जाते हैं और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बाहर के भी खाने का कुछ भी मन नहीं रहता है तो जब मु बारी कटा हुआ यहां पर खीरा आलू करेंगे तक इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आजर बारी कटा प्यास डालेंगे उसके बाद यहां पर रोस्टेट पिनेट का मैं यूज कर रही हूँ दैन एक मसाला तयार करेंगे इसमें मैंने काला नमल, जीरा पॉडर, लालमिज और सफेद नमक को बाला है इन सारी चीजों को मिक्स कर लेंगे यह एक सीक्रेट मसाला है जो किसी भी जालमूरी में बहुत अच्छा फ्लेवर लाता है और उसकी तेस्ट को काफी जादा इन्हांस कर देता है यानि चटपटा बना देता है अब इसका टेस्ट को और बढ़ जा जो ओजते हैं अपना जाता होगा कि क्या बताँ मैं? चाहे तो यहां पर आप नीमू को यूस कर सक्टे लेकिन मकाली में ठोड़ साम बढ़ता है इसलिए मैं यहां पर यह मुझा अब भी जाली हो जाताए। च्लया हो जाताए जो बहुत प्तीली साओगी और कुछ अच्छा खाना चाहते हैं और साथी साथ वह बहुत ही ज्यादा टेस्टी हो तो इस तरह की जालमोडी को घर पे जरू ट्राइब करें आपको बहुत ही ज्यादा साइड डिस्ट्राक्शन बिलेगा अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो जाते जाते इस वीडियो को लाइक का बटन प्रेस करना ना भूले अगर आप मेरी चैनल पर पहली बार आए है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें मेरी चैनल को ताकि आपको इस तरह की useful वीडियो हमेसा मिलती रहे तो चलिए मैं प्रिया आप लोग से फिर से मिलंगी न्यू वीडियो के साथ यूसफुल वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई